श्रीरूपं साग्रजातं सहगणरघुनाथान्वितं तं सजीवं साद्वैतं सावधूतं परिजनसहितं श्रीकृष्णचैतन्यदेवं श्रीराधाकृष्णपादान् सहगणललिता श्रीविशाखान्वितांश्च। यस्य प्रसादात् भगवत्प्रसादो यस्या प्रसादान्न गतिः कुतोऽपि। ध्यायं स्तुवंस्तस्य यशस्त्रिसन्ध्यां वन्दे गुरोः श्रीचरणारविन्दं। नमो महावदान्याय कृष्णप्रेमप्रदायते कृष्णाय कृष्णचैतन्य नाम्ने गौरद्विषे नमः। हे कृष्ण करुणा सिन्धो दीनबन्धो जगत्पते गोपेश गोपिकान्त राधाकान्त नमोऽस्तु ते। तप्तकाञ्चन गौराङ्गी राधे वृन्दावनेश्वरी वृषभानुसुते देवी त्वं नमामि हरिप्रिये। जय रूप सनातन भट्ट रघुनाथ श्री जीव गोपाल भट्ट दास रघुनाथ। এই ছয় গোসাইর করি চরণ বন্দন যাহা হইতে বিঘ্ন নাশ অভীষ্ট পূরণ। वाञ्छाकल्पतरुभ्यश्च कृपा सिन्धुभ्येव च पतितानां पावनेभ्यो वैष्णवेभ्यो नमो नमः। हरे कृष्णा हरे कृष्णा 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 हरे हरे, हरे राम हरे राम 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 हरे हरे। आज हम लोग फिर से एकत्र हैं श्रीपाद नरोत्तम दास ठाकुर महाशय की बड़ी सुंदर प्रार्थना पर चर्चा करने के लिए, उसका रसास्वादन करने के लिए। आपने सुना श्री नरोत्तम दास ठाकुर महाशय अपनी इस विशेष प्रार्थना में बड़ी ही दीनतापूर्वक विलाप कर रहे हैं।
हैं परम सिद्ध, हैं नित्य पार्षद, हैं नित्यानंद प्रभु के आवेश अवतार, लेकिन श्रीपाद नरोत्तम दास ठाकुर महाशय अपने आप को एक बहुत ही दीनहीन साधक के रूप में सोच रहे हैं और उसी भाव में वो ये प्रार्थना कर रहे हैं। आइए प्रार्थना एक बार फिर से हम पढ़ते हैं। Hari Hari Baddo Shail Marme Rahilo, पाइया दुर्लभ तनु श्री कृष्ण भजन बिनु जन्म मोर विफल होइलो। ब्रजेंद्र नंदन हरि नवद्वीपे अवतरी जगत भरिया प्रेम दिलो। मुई से पामर मति विशेष कठिन अति तेई मोरे करुणा नहिलो। स्वरूप सनातन रूप रघुनाथ भट्टयुग ताहते ना होइलो मोर मति। दिव्य चिंतामणि धाम वृंदावन हैनो स्थान से धामे ना कोइनो बसती। विशेष विषये मति नहिलो वैष्णवे रति निरंतर खेद उठे मने। नरोत्तम दास कहे जीवेरो उचित नाहे श्री गुरु वैष्णव सेवा बिने। तो हम लोगों ने ये जाना कि अपने आप को एकदम भजनहीन साधारण एक विषयी मनुष्य की तरह सोच रहे हैं दीनता के कारण श्री नरोत्तम दास ठाकुर महाशय, और इसीलिए कह रहे हैं कि ये जो मनुष्य तन मिला जो कि देवताओं के लिए भी बड़ा ही सुदुर्लभ है, उस तन को पा करके मैंने कृष्ण भजन नहीं किया, हाय हाय मेरा ये जो जन्म है और ये जो मेरा मनुष्य तन है वो बिल्कुल विफल हो गया। श्री गुरुदेव ने इस मनुष्य तन का महत्व क्या है, भजन के लिए ही मिला है। अन्य समस्त योनियों में ये जो विषय सुख हैं ये तो हैं ही, तो इसके लिए मनुष्य जीवन में आपाधापी करने की कोई आवश्यकता नहीं है। इस बात को अनेक श्लोकों के द्वारा समझाया, श्रीमद् भागवत, श्रीमद् भागवतम के अनेकानेक श्लोकों का वर्णन किया हमारे प्यारे गुरुदेव ने, और बहुत अच्छी तरह से इस मनुष्य देह की कीमत को बताया कि कितना सुदुर्लभ है, बहुत रेयर है, है ना। तो हमने पिछली दफ़ा ये चर्चा की थी कि ये जो मनुष्य का देह है, ये वो भी जो अविकलांग देह है, है ना, और वो भी जो भारत भूमि में जन्मा हुआ है, और वो भी जो कि ऐसी जगह है, यानी सनातन धर्म में जो देह प्रकट है, यानी कि जहाँ श्रीमद् भागवतम, श्रीमद् भगवद गीता आदि समस्त शास्त्र हैं, ऐसा दुर्लभ नर देह मिला और उसमें भजन नहीं हुआ, तो इससे बड़ा दुर्भाग्य और कुछ नहीं हो सकता मनुष्य के लिए, कुछ भी नहीं हो सकता। इससे बड़ा दुर्भाग्य कि इतना आसान बना दिया भगवान ने भगवत प्राप्ति, कि सिर्फ हरि नाम लो, जुबान हिलाते रहो, कुछ नहीं करो तो हरे कृष्ण महामंत्र बोलते रहो, है ना, श्री राम जी का नाम बोलते रहो। हम्म मतलब जिस नाम में आपकी रुचि है, भगवत नामों में, विष्णु नाम, नरसिंह नाम, और बोलते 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 प्रेम हो जाएगा, भगवत प्राप्ति हो जाएगी। तो इतना आसान है। सोचिए, सतयुग में तपस्या करनी पड़ती थी, हजारों साल तपस्या होती थी, तब कहीं जा कर के भगवत प्राप्ति होती थी, है ना। और वो भगवत प्राप्ति भी जो होती थी वो भी ऐश्वर्य मार्गी भगवत प्राप्ति होती थी। कोई ब्रज प्रेम थोड़ी ही ना मिलता था कि प्रिया प्रियतम की मधुर लीलाओं का आस्वादन हो, उनकी सेवा हो पाए, वो सेवा सुख मिले, उनकी मधुरिमा में डूब जाए, उनकी माद उनका जो माधुर्य है वो चित्त को आक्रांत कर दे। ऐसा सुयोग थोड़े ही था। ऐसा सुयोग तो दिया है हमारे श्रीमन महाप्रभु ने। हम्म तो इसीलिए हमारे गुरुदेव लिख रहे हैं कि ये जो विशेष कलयुग या महाप्रभु का जो कलयुग है, विशेष कलयुग है ये, यानी कि और भी कलयुग आए, लेकिन अभी वैवस्वत मनवंतर के 28वें चतुर्युग में जो कलयुग आया है वो धन्य कलयुग है, क्योंकि वहाँ श्रीमन महाप्रभु आए, है ना, ब्रजेंद्र नंदन आए, प्रिया जी के महाभाव और उनकी अंग कांति को लेकर के। तो एक तो ब्रजेंद्र नंदन की अपनी करुणा कि उन्होंने अपनी सारी लीलाओं को प्रकट किया द्वापर में, द्वापर के अंत में सारी लीलाओं को प्रकट किया ताकि लोग जान जाएं कि राग भक्ति क्या है, राग भक्ति के प्रति लोभ उठे। और फिर स्वयं आ गए कलयुग की प्रथम संध्या में कि चलो हम अपनी ही लीलाओं का आस्वादन करेंगे भक्त स्वरूप में, और ब्रजरस भी बांटेंगे। प्रिया जी का महाभाव ले आए, उनकी अंग कांति ले आए तो उनकी करुणा भी ले आए, उनकी करुणा ले आए तो अब रुक नहीं पा रहे हैं। अब वो जो सुदुर्लभ प्रेम है, ब्रज प्रेम, वो बांट रहे हैं। तो सतयुगी व्यक्ति को भी ये प्रेम नहीं नसीब हुआ। क्यों नहीं नसीब हुआ? क्योंकि सतयुग के जो लोग हैं वो समर्थ हैं, सामर्थ्य का उनके अंदर गुण है। शरीर जो है लाख साल रह जाता है, बीमार ही नहीं पड़ते हैं, है ना, खूब दमखम है और कोई पाप नहीं होता है उनसे। तो हर चीज़ का एक अभिमान है कि हाँ निष्कलंक हैं। और कलयुग में तो बस क्या नहीं है, सारे दुर्गुण भरे पड़े हैं। तो जिसके अंदर थोड़ी सी भी भक्ति आती है तो हाहाकार करने लगता है, हाय हाय मैं इतना पापी, हाय हाय मैं इतना तापी, हाय हाय मुझसे ये हो गया, हाय हाय मुझसे भजन नहीं होता, हाय मेरा शरीर, हाय मैं भजन नहीं कर पा रहा, हा राधा रानी, हा श्याम सुंदर कृपा करो, हा गुरुदेव कृपा कीजिए, हाहाकार मचा रहता है। और हमारे महाजन कहते हैं कि ये जो हाहाकार है ना, यही भगवान की करुणा का उद्रेक करता है। हमारे प्यारे गुरुदेव कहते हैं कि देखो भगवान की जो करुणा है वो दो मार्गों से होती है। एक तो माया के मार्ग से होती है भगवान की करुणा, माया के मार्ग से हुई तभी तो हमको ये शरीर दे दिया ठाकुर जी ने कृपा करके। फिर उसके बाद सारे इंद्रियों को भोगने वाले विषय दे दिए, इंद्रियों के अंदर आकर के बैठ गए ताकि जो है इंद्रियां चालित हो सकें, इंद्रियां सक्रिय हो सकें, अपने विषयों का आस्वादन करने की समर्थता उनमें जागृत हो। हम्म? फिर हृदय में परमात्मा रूप में बैठ गए, ये हवा दे दी, पानी दे दिया, सब कुछ दे दिया, ये मायामयी सृष्टि में रहने का सारा बंदोबस्त कर दिया भगवान ने। ये माया के द्वार से करुणा, करुणा तो हुई। और दूसरी करुणा है स्वरूप शक्ति के द्वार से, कि हृदय में चैत्य गुरु के रूप में बैठ गए, शिक्षा गुरु के रूप में आपको मिल गए, दीक्षा गुरु के रूप में हमें मिल गए, और तो और सारे शास्त्र हमको दे दिए, हाँ, सदगुरुदेव दे दिए, भजन प्रणाली पद्धति सब दे दी, वृंदावन धाम में वास दे दिया, क्या नहीं दे दिया। ये स्वरूप शक्ति के द्वारा द्वार से उन्होंने करुणा कर दी। और इतनी, इतने जो करुणामय भगवान हैं, इतने करुणामय भगवान हैं, और ऊपर से वो और भी करुणामय हो जाएं जब वो प्रिया जी के भाव को लेकर के आ जाएं, तो ऐसे करुणामय हो गए कि उन्होंने कहा नहीं नहीं, इन कलिहत जीवों को मैं सबसे उच्च उपासना दूंगा। और वो सबसे उच्च उपासना क्या है? वो है मंजरी भाव उपासना, वो दूंगा। तो हमारे गुरुदेव कहते हैं कि ये जो महाप्रभु का जो कलयुग है ना, ये श्री कृष्ण भजन का या श्री कृष्ण प्रेम प्राप्ति का एक महासंधि क्षण है। कृष्ण भजन और कृष्ण प्रेम प्राप्ति का महासंधि क्षण है, यानी अन्य कलयुगों में ये बात नहीं है। महाप्रभु अन्य कलयुगों में नहीं आते हैं। वो भी जो वैवस्वत मनवंतर है उसके 28वें चतुर्युग में जो कलयुग आता है, यानी कि जब श्री ब्रजेंद्र नंदन स्वयं भगवान कृष्ण स्वयं आते हैं और अपनी जो तीन आकांक्षाएं हैं उनकी पूर्ति के लिए फिर से आते हैं गौर रूप में, उस समय उस कलयुग में ये विशेष समय आता है जब जीव आसानी से कृष्ण प्रेम प्राप्त कर लेता है। जहाँ पहले सोचिए लोग कृष्ण नाम भी ठीक से नहीं लेते थे, कभी-कभी ले रहे हैं, रोज़ कौन लेता था। श्रीमन महाप्रभु आए तो आज लोग लाखों की संख्या में हरिनाम लेते हैं, हरिनाम संकीर्तन होता है, है ना। और ऐसे लोग जो कि प्रलुब्ध हो गए रागानुगा भक्ति को प्राप्त करने के लिए और हमारे गुरुदेव के पास आए, और भी अनेक बड़े प्यारे प्यारे संत हैं उनके पास गए और उनको वो अवसर प्राप्त हुआ कि वो <clears throat> मंजरी भाव का भजन कर सकें। तो ये सोचिए, ये नसीब में नहीं है सतयुग में या द्वापर युग में या अन्य कलयुगों में। हम्म तो इसीलिए कहा कि ब्रजेंद्र नंदन हरि नवद्वीपे अवतरी जगत भरिया प्रेम दिलो, मुई से पामरमती विशेष कठिन अति तेई मोरे करुणा नहीं लो। श्री ब्रजेंद्र नंदन श्री राधा जी की भाव और अंग कांति को लेकर श्री गौर रूप में नवद्वीप में अवतीर्ण हुए। इस अवतरण का जो मुख्य हेतु था, जो मुख्य कारण था, जो मुख्य उद्देश्य था, वो था श्री राधा भाव से स्वमाधुर्य का आस्वादन। ये तो हम जानते ही हैं। भगवान श्याम सुंदर की जो मधुरिमा है वो स्थावर जंगम स्त्री पुरुष सबको मोहित कर देती है, आकर्षित कर लेती है सबको। मतलब जे रूपेर एक कण डुबाए सर्वभुवन सर्व प्राणी करे आकर्षण, है ना। और जो संवित शक्ति के महाधिष्ठान है, जिनसे संवित शक्ति ज्ञान शक्ति प्रकट होती है, वो स्वयं मोहित हो जाते हैं अपनी मधुरिमा को देखकर, चमत्कृत हो जाते हैं, लेकिन आस्वादन नहीं कर पाते हैं, क्योंकि आस्वादन करने के लिए आश्रय जातीय प्रेम की आवश्यकता है कि जिन्होंने उसका आस्वादन किया है और भर भर के आस्वादन किया है, क्योंकि जिसका जितना प्रेम वो उतना ही आस्वादन कर पाएगा श्री कृष्ण मधुरिमा का। तो जीव में तो अणु परिमाण का प्रेम है, वो अणु परिमाण के प्रेम से क्या आस्वादन कर पाएगा <laughs> इतने विभु मधुरिमा का, सोचिए। हम्म और फिर जो है कुछ अपेक्षाकृत न्यूनाधिक प्रेम जो है वो नारद आदि भक्तों में है, हम्म वो कित वो भी कितना हद तक कर पाएंगे। जो महान प्रेम है वो ब्रजवासियों में है, और जो परम महान प्रेम है वो है हमारी प्रिया जी में, श्री राधा रानी में, जिनके अंदर है मादनाख्या महाभाव। मादनाख्या महाभाव, इस मादनाख्या महाभाव से स्वामिनी श्याम सुंदर रूपी रूप सिंधु का पान कर लेते हैं। एई प्रेम द्वारे राधिका एकली, अमार माधुर्य अमृत आस्वादे एकली, अकेले ही पान कर लेती हैं, है ना। तो जब देखा कि ये जो पान कर रही हैं अकेले ही और मैं एक बूंद पान नहीं कर पा रहा हूं, तो ये लोभ उठा कि मैं भी तो जानूं ये कैसी मधुरिमा है कि इनको क्या सुख प्राप्त होता है, इनके प्रेम की महिमा कैसी है कि भाई मैं तो कहीं भी प्रिया जी के बारे में सोच के भी ऐसे नहीं सोचता कि हाँ ये श्री राधा रानी और मैं भागूं उनकी तरफ, लेकिन किशोरी जी हैं वो देखती हैं कि एक तमाल वृक्ष है अगर, तो ऐसी भावोन्मत्त हो जाती हैं, प्रेमोन्मत्त हो जाती हैं कि तमाल वृक्ष का आलिंगन कर लेती हैं। मेघ को देखती हैं तो तुरंत दौड़ पड़ती हैं मेघ की तरफ। तो ये कैसा, ये कैसा प्रेम है, ये कैसे मेरे माधुर्य का लोभ है, ये कैसी प्रेम की महिमा है। मैं, मैं सब कुछ जानना चाहता हूँ, मैं एक्सपीरियंस करना चाहता हूँ सब कुछ, मैं भी मादनाख्या महाभाव को लेकर के आना चाहता हूँ। हम्म? तो मादनाख्या क्या, मोहनाख्या महाभाव, क्योंकि विप्लम रस का आस्वादन कर रहे हैं हमारे गौर सुंदर प्रिया जी के भाव में। तो ऐसे श्रीमन महाप्रभु श्री गौर रूप में आए नवद्वीप में, आए तो श्री राधा भाव से अपने माधुर्य का आस्वादन करने थे, लेकिन आनुषंगिक हेतु था सारे विश्व को ब्रज प्रेम दान, ब्रज प्रेम दान, और उसमें भी मंजरी भाव उपासना, radhadasyam का दान, radhadasyam का दान, युगल सरकार के प्रति प्रेम हो, राधा स्नेहादि का भावोल्लास रति, ये जो दी गई ये श्रीमन महाप्रभु के द्वारा दी गई है और हमारे जो रूप गोस्वामी महाराज हैं उनके द्वारा प्रचारित है, आचरित है हमारे गोस्वामियों के द्वारा। तो हम लोग बहुत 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 भाग्यशाली हैं, समस्त गौड़ीय वैष्णव, जिनको इतनी बड़ी संपदा हमारे प्यारे श्रीमन महाप्रभु दे गए हैं और आज तक दे रहे हैं और आगे भी देते रहेंगे, है ना। तो इसीलिए श्रील रामानंद राय ने श्रीमन महाप्रभु से कहा है कि राधिकार भावकांति करी अंगीकार, निजरस आस्वादिते करियाछो अवतार, निज गूढ़ कार्य तुम्हार प्रेम आस्वादन, आनुषंगे प्रेममय कोइले त्रिभुवन। <laughs> भगवान को भक्त पकड़ लेते हैं, जैसे भगवान भक्तों को पकड़ लेते हैं ना, <laughs> तो ऐसे ही जो भक्त हैं वो भी भगवान को पकड़ लेते हैं। रामानंद राय जी प्रिया जी की बड़ी प्यारी सखी हैं, विशाखा सखी हैं। विशाखा सखी से कोई बात नहीं छुपी रहती है प्रिया जी की, और बहुत वो विनम्र हैं। जहाँ ललिता जी काफ़ी प्रखरा हैं, तो विशाखा जी जो है बड़ी सोच करके बुद्धिपूर्वक सब काम को बनाती हैं कि कहीं काम बिगड़ ना जाए। तो इस तरह की हमारी बड़ी प्यारी सखी हैं। तो रामानंद राय जी जो कि विशाखा सखी हैं, तो कृष्ण के बगैर, प्रिया जी के बगैर कैसे रह सकते हैं, है ना? कैसे राधा कृष्ण एक आत्मा होकर के उनसे छुप सकते हैं? छुप सकते हैं क्या? असंभव है, नहीं छुप सकते हैं। गोदावरी के तट पर मुलाकात हुई है, लेकिन तो भी पहचान लिया रामानंद राय जी ने भगवान को, गौरहरि को पहचान लिया।
पालकी पे सवार होकर आए, कितने सारे जो है कहार वगैरह उनके पालकी को लेकर के आए, कितने कितने ब्राह्मण आदि सब चल रहे हैं। राजा से कम वैभव नहीं है उनका। तो ऐसे में उन्होंने देखा श्रीमन महाप्रभु को। जब श्रीमन महाप्रभु को देखा, एकदम गौर कांति, एकदम पीत वर्ण, चमकता हुआ स्वर्णिम कांति, तो जिसकी याद में नाटक लिख रहे हैं जगन्नाथ वल्लभ नाटक, जहाँ प्रिय प्रियतम की सारी सुंदर सुंदर उनके प्रसंग हैं और जिनकी यादों में रहते हैं और जिनकी यादों में रहकर, यानी प्रिया प्रियतम की यादों में रह करके वो इतने वो इतने सुंदर आयोजन करते हैं, है ना। सारी जो देवदासियां हैं उनको जगन्नाथ जी के आगे नृत्य कराते हैं, या वो जो है सदा सर्वदा विभोर रहते हैं युगल रस में। वो उनके सामने युगल एक होकर के आ गए, रसराज महाभाव एक आत्मा होकर के। और रामानंद राय जी नहीं पहचानेंगे तो कौन पहचानेगा? छुप सके भला बताओ? वैसे तो बहुत छुपे ना, नवदीप में कोई पहचान नहीं पा रहा है। श्रीवास जी के सामने जब आ रहे हैं गौरहरी तो एकदम कोई पहचान नहीं पा रहा है। फिर नरसिंह जी के रूप में आए, अरे श्रीवास तुम डरते हो क्या? किससे डरते हो तुम? उन लोगों से डरते हो कि तुमको पकड़ के ले जाएंगे? मैं हूं ना यहाँ पर, देखो मेरा ये रूप, नरसिंह रूप दिखा रहे हैं, चतुर्भुज रूप <laughs> है ना। तो छुपाते हैं हर जगह, प्रच्छन्न अवतार है ना गौरहरी। तो यहाँ भी छुपा रहे हैं, यहाँ कौन सा इन्होंने दिखा दिया तुरंत, लेकिन पकड़ लिया रामानंद राय जी ने। कह रहे हैं अच्छा, राधा रानी का भाव और कांति करी अंगीकार, निज रस आस्वादित करिया छो अवतार। तुम ब्रजेंद्र नंदन हो ना, वही छलिया, लेकिन इस बार कैसे करके आए तुम? राधा रानी की अंग कांति ले आए, कोई पहचान ना सके तुमको, और भाव भी ले आए। हाँ, मैंने पकड़ लिया तुमको, मैं नहीं पकड़ूंगी तुम्हें, मैंने पकड़ लिया अच्छे से। और अपने रस का आस्वादन करना चाहते हो, है ना, इसीलिए ना, इसीलिए मुझसे सारे साध्य तत्व कहला रहे हो, साधन तत्व कहला रहे हो, तुम्हें सब कुछ आता है, लेकिन मेरे मुंह में जुबान डाल करके तुम बुलवा रहे हो। मुंह मेरा है, वक्ता तुम हो, वक्ता तुम हो, बोल तुम रहे हो, मैं देख रही हूँ अच्छे से, है ना। ए, ये नहीं, इसमें आनंद नहीं आया, एहो बाह्य आगे कुछ कहो किछु आर, <laughs> फिर उसके बाद थोड़ा सुनते फिर एहो बाह्य आगे कहो किछु आर। <laughs> तो इस तरह से करते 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 श्री कृष्ण प्रेम तक ले आए, प्रिया जी के प्रेम तक ले आए। उसके बाद वहाँ पे प्रिया जी के प्रेम को स्टैब्लिश किया, और फिर यहाँ आगे बोल रहे हैं कि नहीं भाई, ये जो सखियों के बगैर बात चलेगी नहीं, सखी भाव लेना पड़ेगा, गोपी भाव के आनुगत्य के बगैर ऐश्वर्य भावे भजले ना ना ही पाए ब्रजे ब्रजेंद्र नंदन। इतनी बड़ी बात कहला दी श्री रामानंद राय जी से। आप बहुत सोच रहे हैं कि इतनी इतनी बातें मुझसे कहला रहे हैं, ये वास्तव में कौन है? तो देखिए इसमें सीधा बोल दिया, राधिकार भाव कांति कोरी अंगीकार निज रस आस्वादित करिया अवतार। यही मुख्य बात है ना। और लोग तो सोच रहे हैं तुम संकीर्तन एक पिता हो, संकीर्तन के पिता तुम हो। हम लोग अपनी हिंदी की किताबों में देखते थे जहाँ पर ये लिखा होता था कि संकीर्तन के पिता हैं श्री चैतन्य महाप्रभु, संकीर्तन उन्होंने प्रारंभ किया, कृष्ण नाम संकीर्तन, है ना। हम तो यही जानते थे भाई ये तो संकीर्तन का, लेकिन रामानंद राय जी को देखिए उन्होंने पकड़ा, है ना। फिर बोल रहे हैं निज गूढ़ कार्य तुम्हार प्रेम आस्वादन। पहले बोला निज रस और निज गूढ़ कार्य तुम्हार प्रेम आस्वादन, कि तुम प्रिया जी का प्रेम आस्वादन कर रहे हो, प्रिया जी का भाव लेके करने क्या आए हो। प्रिया जी क्या करती हैं? वो सिर्फ भावमयी हैं, महाभावमयी। कृष्ण प्रसंग ही उनके कानों का कुंडल है। वो सिर्फ कृष्ण प्रसंग के अलावा कुछ नहीं सुनती। <laughs> अगर उनके गुरुजन डांटते हैं, भर्सना करते हैं, कुछ भी करते हैं, वो टकरा के बाहर निकल जाता है, क्योंकि वहां कुछ और आ ही नहीं सकता है कृष्ण प्रसंग के अलावा। वो बोलती हैं, मुख का जो वचन है वो कृष्ण प्रसंग है। उनका पूरा श्री अंग वो कृष्ण प्रेम से बना हुआ है, समझी? कृष्ण प्रेम से सारा अंग बना हुआ है प्रिया जी का। <laughs> तो, तो फिर ये क्या करती हैं? ये कृष्ण प्रेम का आस्वादन कर रही हैं श्रीमती जी, और कृष्ण को श्याम रस मधुपान करा रही हैं, श्रृंगार रस का पान करा रही हैं, श्रृंगार रस में उनकी सेवा कर रही हैं। आहा हा, कितना सुंदर है ना। तो तुम्हारा जो गूढ़ कार्य है ना, वही प्रेम आस्वादन करना है। प्रिया जी के भाव को इसीलिए तो लेके आए हो कि कृष्ण प्रेम आस्वादन कर सकूं। ये कृष्ण रस क्या है, ये कृष्ण प्रीति क्या है, ये कृष्ण की मधुरिमा क्या है। अब जब विरह में ही मधुरिमा जो है वो आक्रमण करती है, मिलन में तो मधुरिमा ऐसी आक्रमण नहीं करेगी जैसे विरह में। तो राधिकार भाव जैसे उद्धव दर्शने से मतो दश, से मतो दशा होए प्रभु रात्रि दिने, है ना। रात दिन जो है महाप्रभु की जो दशा है वो ऐसी है कि जो प्रिया जी ने जब माथुर विरह में उद्धव जी के दर्शन किए और जो उनको दिव्योन्माद की दशा प्राप्त हुई, जहां चित्रजल्प की दशा को उन्होंने प्रकट किया भ्रमर गीत के रूप में, और उद्घूर्णा की दशा भी वो प्राप्त होती थी, भूल ही जाती थी कि कहाँ जाना है, वो सोचती थी कि वो भूल ही जाती थी कि कृष्ण गए कि नहीं गए, वो चली जाती थी अभिसार के लिए, निकुंज को सजा रही हैं वासक सज्जिका के रूप में। तो ऐसी ऐसी प्रिया जी को हर पल हर क्षण श्री कृष्ण रूप भासता रहता है उनकी निगाहों के आगे। ऐसे ही गौरहरि को हर जगह कृष्ण दिखते हैं। तो निज गूढ़ कार्य तुम्हार प्रेम आस्वादन, आनुषंगे प्रेममय कोइले त्रिभुवन। आनुषंगे गौण रूप से तुमने कहा सबको दे दो भाई प्रेम, मैं तो पी रहा हूं, ये बेचारे मर रहे हैं प्रेम के बगैर, है ना भाई। जिसे कृष्ण प्रेम नहीं मिला उससे ज्यादा गरीब कोई हो नहीं सकता। वो महागरीब है जिसे कृष्ण प्रेम नहीं मिला, यानी युगल प्रेम नहीं मिला वो तो महागरीब है। युगल प्रेम मिल गया तो वो तो उसे फिर किसी चीज़ की आवश्यकता नहीं है। वो एक टूटे फूटे छत के नीचे भी रह लेगा, वो चना चबेना खा के भी जी लेगा, क्योंकि वो बहुत अमीर है, माला माल है, क्योंकि आत्मा की खुराक मिल गई ना। आत्मा तो ढूंढ ही रही है इसी को, इसी आनंद को ढूंढ रही है, इसी रस को ढूंढ रही है, कृष्ण रस को, रसोवैसा को, <laughs> जिसे वो रस मिल गया फिर उसे किसी चीज़ की आवश्यकता नहीं है। तो महाप्रभु को करुणा हो गई सबके ऊपर। आनुषंगे कोइलो प्रेममय कोइले त्रिभुवन, त्रिभुवन सिर्फ पृथ्वीलोक नहीं, त्रिभुवन उन्होंने प्रेममय कर दिया। आनुषंगे सेकेंडरी काम है वो। जगत भरिया से प्रेमदान का व्यापकत्व समझ में आता है। जगत भरिया प्रेम दिले, तुमने जगत भर करके प्रेम दे दिया, जगत को भर भर के प्रेम दे दिया, है ना। अरे देखो ना उनको, श्री गौर हरि को झारखंड के जंगलों से जा रहे हैं। कभी सुना है किसी ने प्रेम दे करके बाघ को नचाया, हाथी नाच रहा है, हरे कृष्णा हरे कृष्णा गा रहा है? कभी तो नहीं सुना हमने। और सबके सब नाच रहे हैं, सब अपना धर्म भूल गए कि हमें हिरण को खा जाना है, हिरण भी वही नाच रहा है तो फिर शेर भी वही नाच रहा है, है ना, हाथी भी जो है नाच रहे हैं, सब कोई नाच रहा है, सारे पशु पक्षी नाच रहे हैं गौरहरि के साथ, सबको नचा दिया अनुषंगे प्रेम में। अपना तो वो तो राधा राधा रानी के भाव में कृष्ण रस लूटते जा रहे हैं और रस बिखेरते जा रहे हैं। लो जी लो, युगल रस बिखेर रहे हैं। हम्म तो जगत भरिया से प्रेमदान का व्यापकत्व समझ आता है कि किसी एक को दिया हो, दो को दिया हो, चार को दिया हो, नहीं, देखते ही प्रेम हो जाता है, देखते ही प्रेम। श्रील कृष्णदास कविराज गोस्वामी पाद ने बाढ़ के साथ तुलना करके श्रीमन महाप्रभु के प्रेमदान की व्यापकता को समझाने की चेष्टा की है। बाढ़ वो किसी एक के पास नहीं आती, बाढ़ जब आती है, है ना, देखा होगा ना फुटेज टेलीविजन पे, जब बाढ़ आती है गांव के गांव को डुबो देती है, शहर के शहर को डुबो देती है।
एक घर में नहीं घुसती कि उस घर को मैंने ईयर मार्क कर लिया है, उस घर में ही जाऊंगी कृपा करने के लिए, ऐसा नहीं है, या उसे ही डिस्ट्रॉय कर दूंगी, समाप्त कर दूंगी, नष्ट कर दूंगी, ऐसा नहीं है। आती है तो सबको बहा ले जाती है, है कि नहीं? उतली लो प्रेम वन्या चौधरी के बेड़ाए, स्त्री वृद्ध बालक युवा सबारे डुबाए। ये नहीं देख रही है कि बच्चा है तो प्रेम, कृष्ण प्रेम नहीं दूंगी। अरे देखो ना, श्रीवास जी को जब <laughs> श्रीवास जी को जब विश्वास नहीं हुआ कि गौरांग महाप्रभु आ, कह रहे हैं कि मैं जो है जिससे तुम इतने डर रहे हो उनके हृदय में प्रेरणा के रूप में मैं ही बैठा हुआ हूँ, ठीक है ना, वो आ नहीं सकते यहाँ पर, उन सबसे जो है मैं कृष्ण नाम लेकर के नचवाऊंगा, उन्हें बोलूंगा क्या तुम एक जानवर को कृष्ण नाम लेकर के नचा सकते हो? उनके सामने मैं नचा दूंगा जानवरों को भी कृष्ण नाम लेकर के, उनके सारे जितने भी लोग बैठे हुए हैं ना, काजी वगैरह सब लोग कृष्ण नाम लेकर के नाचने लगेंगे। अब इतनी बड़ी बात कह रहे हैं श्रीमन महाप्रभु, और श्रीवास जी तो महाप्रभु को तब से देखते आ रहे हैं जब से वो बच्चे हैं। अब सोचो तो <laughs> उनकी स्थिति है ना, ये इतना रसीला सब्जेक्ट है और तब से देखते चले आ रहे हैं तब से। और गया धाम से आने के बाद श्रीमन महाप्रभु ने प्रेम का प्राकट्य कर दिया, अपने भक्त स्वरूप प्रकट कर दिया। वो अभी नई नई बातें हैं मगर अभी हुआ ही है, है ना, लेकिन वो बात भी कहीं से दिमाग से गई नहीं है कि भाई ये तो बहुत बड़े शास्त्रज्ञ पंडित हैं, निमाई पंडित, जो विद्या के गर्व में सबका मजाक उड़ाया करते थे, तो वो भी कहीं थोड़ी बात थोड़ी बहुत है। लेकिन जब महाप्रभु ने अपना नृसिंह रूप दिखाया तो थर-थर कांप रहे हैं और उसी समय वो बोल भी नहीं कि देखो मैं अभी तुम्हें दिखाता हूँ। नृसिंह रूप को संवरण करके उन्होंने उन्हें आश्वासन दिया, कह रहे मैं दिखाता हूँ। तो उनकी भतीजी नारायणी पास में खेल रही है, तीन चार साल की, बुलाया नारायणी इधर आओ बेटा, जरा कृष्ण कृष्ण बोलो तो। और उसने कृष्ण बोलना शुरू किया, कृष्ण कृष्ण हा कृष्ण हा कृष्ण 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 करते करते रोना धोना लोट पोट आंसू पे आंसू बह रहे हैं। श्रीवास जी तो और सब लोग उनकी ये अवस्था देख कर, नारायण जी की अवस्था देख करके दंग हैं। अपने श्रीमुख का पान, चर्बित पान दिया <laughs> श्री गौरहरि ने, और तब श्री चैतन्य भागवत जी के जो व्यास अवतार हैं हमारे प्यारे श्री वृंदावन दास ठाकुर जी, फिर कुछ समय बाद जब वो बड़ी हो गई, ब्याह वगैरह हो गया, तो उनका जन्म हुआ। कृपा कर दी। कब किस पे कैसे कृपा कर देते हैं भगवान, कुछ पता नहीं है ना, कोई पैरामीटर नहीं है, किसी पे भी कृपा हो सकती है, गणिका व्याध हील भील किसी पे भी हो सकती है। <laughs> कोई क्वालिफिकेशन नहीं है कृपा के लिए, कोई क्वालिफिकेशन नहीं है। इसीलिए तो उनकी जो करुणा है और भक्त को देख करके उनका हृदय जो द्रवित हो जाता है और वात्सलता है उनके अंदर इतनी अधिक कि वो कोई क्वालिफिकेशन नहीं देखते हैं, इसीलिए तो वो इतने अट्रैक्टिव हैं भक्तों के लिए। यही तो आशाबंद है, यही तो है कि वो ये नहीं देखते हैं कि इसने तो पीएचडी की हुई है और ये ज़ीरो है अंगूठा छाप, तो पीएचडी वाले को मिलेंगे क्या? बाकी लाइन में खड़े होंगे क्या? नहीं ना, ऐसा तो नहीं है। हमारे गौर हरि तो कुछ भी नहीं देखते, है ना। इसलिए जब वो आए तो स्त्री वृद्ध बालक युवा सबारे डुबाए, सज्जन दुर्जन पंगु जड़ अंधगण, सज्जन दुर्जन पंगु जड़ अंधगण, प्रेम वन्याय डुबाई लो जगतेर जन। चाहे सज्जन हो चाहे दुर्जन हो, दुर्जन को तो भक्ति नहीं मिलती, यही सुना है ना, लेकिन यहाँ सबको मिल गई। दुर्जन को, सज्जन को, जड़ को, उसे कुछ भी समझ नहीं आता, मूर्ख है बेचारा, ना पढ़ना जानता ना बोलना जानता, उसको भी मिल गई, पंगु को भी मिल गई, है ना। अविकलांग है, विकलांग है, कुछ नहीं, अंध है, आंखों वाला है, सबको भक्ति दे दी। आप देखो तो सबको दे दी। हम्म जगत डूबिलो, जगत डूबिलो जीवेर होइलो बीज नाश, ताहा देखी पांच जनेर परम उल्लास। हमारे जो पंचतत्व हैं इनका परम, इनको परम उल्लास कि भैया ये जीव का बीज ही नाश हो गया। <laughs> अब बीज माने कि जब ये जो हमारा स्थूल शरीर है, सूक्ष्म शरीर है, दोनों ही समाप्त हो जाएगा अगर कृष्ण प्रेम मिल गया तो, है ना। मन, बुद्ध, चित्त, अहंकार, इससे बनता है हमारा सूक्ष्म शरीर। अब मन भगवान में लग गया, चित्त भगवान में लग गया, बुद्धि भगवान में लग गई, तो अहंकार का रूप शुद्ध स्वरूप हो जाएगा। अहंकार हो जाएगा मैं प्रिया जी की दासी हूँ और ये मेरी स्वामिनी है, बस यही हो जाएगा ना। गुरुदेव मेरे सर्वस्व हैं। तो क्या होगा फिर? अहंकार शुद्ध हो गया तो कृष्ण इतर वासना उठनी बंद हो जाएगी, कोई वासना ही नहीं उठेगी कि मुझे ये मिले या ऐसी नौकरी हो, ऐसी छोकरी हो, ये सब तो कुछ मिलेगा ही नहीं, माने कोई वासना ही नहीं रहेगी। तो वासना से ही तो शरीर तैयार होता है ना जी, वासनामय शरीर तैयार हो जाते हैं, अनेक योनियां तैयार हो जाती हैं वासनाओं से। अब वासना ही समाप्त है, जीरो वासना है। मेरे बच्चे का ये हो जाए, मेरे बच्चे के बच्चे का ये हो जाए, ये वो सब खत्म, जीरो जीरो करना होगा तो प्रेम से ही जीरो होगा। जब प्रेम की प्राप्ति हो जाएगी, यानी कि जीरो हो गया तो प्रेम की प्राप्ति हो जाएगी। तो क्या होगा? तो जीव का बीज नाश हो जाएगा, यानी कि आपके वासनाओं का समाप्ति हो जाएगी। अब आपको पार्षद वाला देह मिल जाएगा, आना जाना नहीं पड़ेगा, पार्षद शरीर मिल जाएगा। आत्यंतिकी प्रलय, ये होती है आत्यंतिकी प्रलय, समझे आप? ऐसी प्रलय कि फिर अब दोबारा कोई प्रलय नहीं आएगी, ऐसी प्यारी प्रलय आ जाएगी कि ये शरीर और शरीरी और शरीर का कारण वारण लिंग देह वगैरह सब समाप्त, फिनिश। तो कब होगा? कब होगा? जब हा किशोरी जी, हा गौरहरी, हा निताई चांद, हा गुरुदेव कह के हाहाकार मचेगा हृदय में, तब ये जलेंगे, सारी के सारे संस्कार जलेंगे।
तो जब देखा ऐसा हुआ, यही तो प्रेम है, तो फिर क्या हुआ, पांचों को परम उल्लास हो गया हमारे। <laughs> श्रीमन महाप्रभु ही पांच स्वरूप में बैठे हुए हैं, नारद जी भी तो उन्हीं से ही प्रकट हैं, हा? और मनीषी वास जी और गदाधर जी भी उनकी शक्ति हैं, राधा जी, नित्यानंद प्रभु तो पता ही है, बलराम जी और अनंग मंजरी जी का स्वरूप, मिलित स्वरूप हमारे प्यारे निताई चांद, और श्री अद्वैताचार्य जी महाविष्णु जी हैं और सदाशिव उनका युगल रूप, और गौर गौरहरि तो हैं ही प्रिया प्रियतम का युगल स्वरूप। तो ऐसे जो है पांचों बड़े ही हर्षित हुए। जतो जतो प्रेम वृष्टि करे पंच जने, ततो ततो बाड़े जल व्यापे त्रिभुवने। प्रेम वृष्टि कर रहे हैं पांचों, और उतना ही ये प्रेम वन्या का जल त्रिभुवन में बढ़ता जा रहा है, बढ़ता जा रहा है, बढ़ता जा रहा है। तो प्रभु के प्रेम की उस बाढ़ में सारा विश्व डूब गया। अच्छा, ये मैं नहीं कह रही हूँ कि पता चले जी मैं कोई वन साइडेड व्यू दे रही हूँ, ऐसा नहीं है। ये नरोत्तम दास ठाकुर महाशय कह रहे हैं, ये चैतन्य चरितामृत में हमारे प्यारे श्री कृष्णदास कविराज गोस्वामी जी कह रहे हैं, ये हमारे प्यारे अति प्यारे गुरुदेव कह रहे हैं, ठीक है ना। मैं तो सिर्फ पढ़ रही हूँ, पढ़ करके हम आस्वादन कर रहे हैं, मैं भी आस्वादन कर रही हूँ और आप भी आस्वादन कर रहे हो, अपनी अपनी योग्यता के अनुसार हम सब आस्वादन कर रहे हैं। तो इसीलिए गुरुदेव लिखते हैं कि प्रभु के प्रेम की उस बाढ़ में सारा विश्व डूब गया। जो बाबा ने कह दिया वो सत्य है भैया, डूब गया, जीवेर होइलो बीज नाश है जी। फिर मगर श्री ठाकुर महाशय सौ दैन्य कहते हैं, प्रेम मिलेगा तब ना डूबेगा, ये तो प्रेम ही के अवतार हैं हमारे नरोत्तम दास ठाकुर महाशय, नित्यानंद प्रभु ही तो हैं। वो दैन्य समेत कहते हैं, मुई से पामरमति विशेष कठिन अति ते मोरे करुणा नोहिलो। कोई वो पामरमती हैं क्या, वो कठिन हृदय वाले हैं? नहीं, बिल्कुल नहीं। मगर वो कह रहे हैं मैं अति पाप आत्मा हूँ, नीच मति हूँ, स्वभाव से ही मेरी पाप पंकिल बुद्धि है, पाप में डूबी है ऐसी बुद्धि है, विशेषतया अपराध के कारण मेरा चित्त पत्थर की तरह कठोर है, इसलिए मेरे प्रति ऐसे करुणामयी की जिसने सबको करुणा बांट दी, उनकी करुणा धारा मुझ पर नहीं बरसी। <laughs> ये जो बहुत दीन होते हैं ना, वही ऐसा कहते हैं, दीन अति दीन। और जो जितने प्रेमिक होते हैं वही दीन होते हैं, जिनके अंदर प्रेम कूट कूट के भरा है। जैसे हमारे प्यारे श्री नरोत्तम दास ठाकुर महाशय, भाई उनका तो निर्माण ही प्रेम से हुआ है, हैं? काले से गोरे हो गए प्रेम को पाते ही। <laughs> गौरचंद्र के प्रेम को पाते ही देखो कितने प्यारा प्यारे हो गए। पार्षद थे तो प्यारे तो पहले भी थे, लेकिन प्रेम को पाके ऐसा रूप भी आएगा और वो ऐसे डूब जाएंगे गौर प्रेम रस में, कौन जानता था भला, एकदम से तो समझ नहीं आया। हुँ?
तो वो मगर अगर कह रहे हैं कि मैं पापी हूँ और कठिनमती हूँ, पाषाण हृदय है अपराध से मेरा, इसीलिए करुणा नहीं बरसी, तो उन्होंने कह तो दिया, पर ये उनके लिए बात नहीं, ये हमारे लिए बात है कि अगर हम अभी भी हजारों नाम करके, लाखों नाम करके प्रेम से बहुत दूर बैठे हुए हैं, कोई भाव ही नहीं उठता, तो इसका मतलब बहुत गुरुतर अपराध है हृदय में। इसलिए भाव जो है नहीं उठते हमारे हृदय में। नहीं तो जो कृष्ण नाम लेता है उसके हृदय में कोई ना कोई भाव जरूर उठता है भगवान के लिए, वो द्रवित होता है उसका चित्त, है ना। गुरुदेव कहते हैं अपराध का गुरुत्व पाप से अधिक होता है, यही बताने के लिए विशेष शब्द प्रयुक्त हुआ है। हम ये पढ़कर भी आए हैं श्री माधुर्य कादम्बिनी में, हम लोगों ने पढ़ा कि जो पाप है वो शरीर को प्रभावित करता है और जो अपराध है वो आत्मा की ऊर्ध्व गति को रोक देती है। आत्मा जो कि भगवत प्राप्ति के मार्ग पर चल पड़ी है, अगर हम कोई अपराध कर बैठते हैं तो हम फिर उस लाभ से वंचित हो जाते हैं, उस प्रेम की प्राप्ति से वंचित हो जाते हैं, उस सेवा सुख की प्राप्ति से वंचित हो जाते हैं। बहुत बड़ा अवसर निकल जाता है, है ना। तो जब अपराध समाप्त हो जाते हैं हरिनाम करते करते या क्षमा मांगने के बाद जैसे भी, तब फिर से वो गति शुरू हो जाती है। तो प्रेम की मूर्ति, देखिए गुरुदेव ने कितने प्यारे शब्द का इस्तेमाल किया, प्रेम की मूर्ति है श्रील ठाकुर महाशय, है ना। तो इसका मतलब ये नहीं कि हम कोई अतिशयोक्ति अलंकार का इस्तेमाल कर रहे हैं, प्रेम की मूर्ति है ही, है ना। तो प्रेम की मूर्ति श्री ठाकुर महाशय अपनी बात कहकर जगजीवन को शिक्षा दे रहे हैं। जो आचार्य होते हैं ना, जो मार्मिक आचार्य होते हैं, वो कभी ये नहीं कहेंगे कि तुम खराब हो, तुम महापापी हो, तुम अपराधी हो, तुमने ये किया, तुमने ये किया, तुमने वो किया, तुमने वो किया, मैं अच्छा हूँ। नहीं, वो यही कहते हैं कि मुझसे ही कुछ गड़बड़ हुई होगी कि, कि आप ये लीला दिखा रहे हो मुझे, मेरी ही शिक्षा देने में कोई कमी रह गई होगी, मैं ही जो है ठीक से आपसे अपनी बात नहीं कह पाया। हम्म, तो जगत के जीवों को ये शिक्षा दे रहे हैं श्री नरोत्तम दास ठाकुर महाशय। ऐसे करुणामय महाप्रभु के युग में जो उनकी करुणा से वंचित हैं, वे सही मायने में भाग्य विडंबित मानव हैं। भाग्य विडंबित, भाग्य ने उनके साथ बहुत क्रूर खेल खेला है।
अरे लोग भगवान को ढूंढते हैं भाई, और कलयुग में हमारे प्यारे गौर हरि आ गए, आ गए। अभी तो आए कुछ सौ साल पहले, है ना। और प्रिया प्रियतम एक रूप होकर के आ गए और माधुर्य की पराकाष्ठा के रूप में आ गए, भगवत्ता की पराकाष्ठा के रूप में आ गए, पूर्णिमा में आ गए <laughs> गौरांग महाप्रभु। हम्म? और ऐसे करुणामय हैं, ऐसे करुणामय हैं कि जिनका नाम ही तार देता है, हृदय से अपराध आदि की संभावना को भी निर्मूल समाप्त कर देता है, जो उस नाम रस में डूब जाए, जो सच्चे मन से उनके चरणों का आश्रय ले ले। इसीलिए हमारे प्यारे जो आचार्य हैं श्रीला प्रबोधानंद सरस्वती पाद, बहुत ही प्यारे आचार्य हैं, वो श्री चैतन्य चंद्रामृतम में कहते हैं, दिगस्तु कुलमुज्ज्वलम दिगपि वाग्मिताम दिग यशो दिग अध्ययनाकृतिम नववयः श्रियांचास्तु श्रियंचास्तु धिक द्विजत्वमपि धिक परम विमलमाश्रमाद्यंच धिक न चेत परिचितः कलौ प्रकट गौरो गोपीपति। कहते हैं कि गोपीनाथ श्री कृष्ण इस विशेष कलयुग में ब्रज की उज्ज्वल रसमय प्रेम माधुरी जगत जीवन को प्रदान करने के लिए श्री गौरांग रूप में आविर्भूत हुए हैं। उनकी करुणा के साथ जिसका परिचय नहीं है, आय हाय हाय, उनकी करुणा के साथ जिसका परिचय नहीं है, उसके उज्जवल कुल को धिक्कार, उसके यश को धिक्कार, उसकी पढ़ाई लिखाई को धिक्कार, उसके सुंदर रूप को ही क्या चाटना है धिक्कार, उसके नवीन वयस को धिक्कार, उसके प्रचुर ऐश्वर्य को धिक्कार, उसके ब्राह्मणत्व को धिक्कार। ब्राह्मणों को तू क्या पाएगा? <laughs> तुझे कृष्ण प्रेम नहीं मिल सकता है, तो ब्राह्मण ब्राह्मण कहते हुए मर जाएगा, कहाँ जाएगा बता। द्विजत्व को धिक्कार या संन्यास आदि आश्रम को शत शत धिक्कार जो गौरांग से विमुख हैं। मैं नहीं कह रही हूं, ये वो कह रहे हैं जिन्होंने श्री राधा रस सुधानिधि लिखी, हमारे प्यारे श्री प्रबोधानंद सरस्वती पाद। ये वो कह रहे हैं अपने श्री चैतन्य चंद्रामृतम में, या ये वो कह रहे हैं जिन्होंने श्री वृंदावन महिमामृतम लिखी, वृंदावन की महिमा का गायन किया, जिसे कितने कितने लोग पढ़ते हैं, आश्रय लेते हैं, लेकिन वो महाप्रभु की तरफ नहीं मुड़ पाते हैं। ये उनके लिए वही कह रहे हैं, मैं नहीं कह रही हूँ, ये उनके लिए कह रहे हैं कि सबको धिक्कार अगर वो गोप कलौ प्रकट गौरव गोपीपति, जो गोपीपति हैं, जो ब्रजेंद्र नंदन है, वो कलयुग में गौर के रूप में आए, अगर उनसे विमुख हैं, अगर उनको नहीं मानते हैं, अगर उनके भक्तों का अपमान करते हैं या उन्हें छोटा देखते हैं, तो ये बोल रहे हैं, मैं नहीं बोल रही।
जिनके रसिक रसमय ग्रंथों का आशय लेकर के लोग बड़ी बड़ी व्याख्याएं और टीका करते हैं, और अगर वो गौर को नहीं मानते, अगर वो निताई को नहीं जानते, उनकी महिमा को नहीं जानते, तो फिर क्या पाएंगे? क्योंकि दाता शिरोमणि तो गौर है, गौर हरि ही हैं। जिस वृंदावन को प्रकट उनके आचार्यों ने किया, अपने आचार्यों को भेजा उन्होंने, हाँ, जो भक्ति रस शास्त्र उन्होंने अपने आचार्यों से प्रकट कराया, सारे गोस्वामियों से, रूप जी से, सनातन जी से, रघुनाथ दास गोस्वामी जी से, जीव जी से, हैं, तो वो गौरहरि, वो गौरहरि क्या देने आए हैं इस विशेष कलयुग में? ब्रज की उज्ज्वल रसमय प्रेम माधुरी निकुंज सेवा, मंजरी भावात्मक निकुंज सेवा भावोल्लासरति। <laughs> तो बोला उनके शत शत धिक्कार, भाई एक बार नहीं बोला, सौ सौ बार धिक्कार है। बात समझ आ गई? ऐसे हैं गौरहरि। तो श्रील ठाकुर महाशय सोचते हैं कि यदि श्री गौरांग के प्रेममय पार्षद गणों के चरणों में मेरी रतिमती होती तब भी मेरी पाप पंकिलमती श्री गौरांग चरणों में निविष्ट हो पाती, किंतु हाय उन सबके प्रति भी तो रतिमती नहीं हुई। स्वरूप सनातन रूप रघुनाथ भट्ट युग ताते ना होइलो मोर मती। कि चलो डायरेक्ट भगवान में नहीं हुई कोई बात नहीं, लेकिन भगवान की महिमा तो भगवान के भक्त ही समझाते हैं ना। उन्हीं की कृपा से भगवान की कृपा मिलती है, उन्हीं की कृपा से भगवान की तरफ हमारी रुचि आसक्ति आती है कि नहीं आती है। भक्तों की कृपा होगी तो भगवान की कृपा होगी, ये हम पढ़ते आए हैं, समझते आए हैं, अनुभव भी किया है। हम्म, तो कह रहे हैं कि उनमें भी तो मेरी रतिमती कहाँ हुई, नहीं हुई। श्रीला प्रबोधानंद सरस्वती पाद कहते हैं कि गौर भक्त की कृपा या संग से कर्मी, ज्ञानी, योगी आदि सभी भक्ति रस का आस्वादन कर धन्य होते हैं। देखो कितनी बड़ी बात फिर से लिख रहे हैं हमारे श्री प्रबोधानंद सरस्वती पाद श्री चैतन्य चंद्रामृतम में। तावद ब्रह्म कथा विमुक्ति पदवी तावन्न तिक्ति भवे ताव चापी, हाँ, विशृंखलत्वमयते नो लोकविद स्थिति, लोकवेद स्थिति तावच्छास्त्रविदां मिथः कल कलौ नाना वही वर्तमसु श्री चैतन्य पदाम्बुज प्रियजनो यावन दृग गोचरः। आहा, बड़ी सुंदर बात कह रहे हैं। कह रहे हैं कि जब तक गौर भक्तों के दर्शन नहीं मिलते, उनकी कृपा प्राप्त नहीं होती गौर भक्तों की, तब तक ज्ञानियों को ब्रह्म तत्व की और योगियों को योग मार्ग की बातें बहुत अच्छी लगती हैं।
लोक मर्यादा और वेद मर्यादा का पालन करना तभी तक संभव होता है, तभी तक वेदांतिक पंडितगण परस्पर नाना वाग वितंडा में प्रवृत्त रहते हैं, शास्त्र शास्त्रार्थ आदि करते रहते हैं, तर्क वितर्क। गौर भक्तों की कृपा होने पर ये सब तुच्छ अति तुच्छ हो जाते हैं और तब प्रेमामृत आस्वादन के लिए प्यासे प्राण रोने लगते हैं। रोना ही सार है, रोना ही भजन है, है ना। जो रो सका प्रिया प्रियतम के लिए, हाहाकार कर सका, रो पाया, तो समझ लीजिए कृपा हो गई, है ना। तो ये पिपासित प्राण जो हैं वो गौर कृपा के लिए, वो गौर प्रेमामृत आस्वादन के लिए, वो युगल प्रेमामृत आस्वादन के लिए जब क्रंदन करेंगे तब समझ लीजिए सफल हो गया सब कुछ। लेकिन वो तब तक नहीं होगा जब तक गौर भक्तों की कृपा नहीं होगी। ये मैं नहीं कह रही हूँ, ये हमारे प्यारे प्रबोधानंद सरस्वती पाद कह रहे हैं। ये मैं नहीं कह रही हूँ कि कोई कहे कि गौड़ीय है ना तो ये थोड़ा सा बायस्ड है, ऐसा नहीं है। मैं बायस्ड नहीं हूँ, मैंने तो आपको श्लोक बताया, ये श्लोक बताया ना कि जब तक गौर भक्तों के दर्शन नहीं मिलते, उनकी कृपा प्राप्त नहीं होती, तभी तक ज्ञानियों को ब्रह्म तत्व या योगियों को योग मार्ग की बातें अच्छी लगती हैं। एक बार गौर भक्त से मुलाकात हो जाए तब देखिए वो कैसे प्रेम में बहता है और हा गौर करके रोता है और हा राधे करके रोता है। और उसके बाद उसके उनके चित्त में जो भाव हैं जब वो संक्रमित होंगे हृदय में तो फिर ये सब उड़ जाएगा, ये सब चीज़ें उड़ जाएंगी, ये सारी बातें उड़ जाएंगी, तब तो सिर्फ क्रंदन सार रह जाएगा और वही आनंद है, वहाँ वहाँ पर ही आनंद है, वहीं से आनंद की प्राप्ति होती है। तो दिव्य चिंतामणि धाम, आगे बोल रहे हैं श्री नरोत्तम दास ठाकुर महाशय, दिव्य चिंतामणि धाम वृंदावन है नो स्थान, से धामे ना कोई नो बसती। श्री वृंदावन धाम दिव्य या अप्राकृत है, प्रपंच में अवस्थित होकर भी प्रपंचातीत चिन्मय है। श्री कृष्ण की ही तरह उनकी संधिनी शक्ति का वैभव है श्री वृंदावन धाम, सर्वव्यापी, विभु और महान। ये कोई अन्य तीर्थ जैसा नहीं है, ये स्वयं श्री कृष्ण भगवान का घर है, उनकी लीला स्थली है, उनका धाम है। यहाँ का वास वो कोई सहज बात या सरल बात नहीं है। अगर बहुत कृपा होती है प्रिया जी की, राधा जी की, तब यहाँ का वास मिलता है। अन्य आवास दुख योग, श्री नरोत्तम दास ठाकुर महाशय कह रहे हैं कि अन्य आवास जो है वो बेकार है अन्य जगह पर। इसीलिए हमारे प्यारे श्री चैतन्य महाप्रभु ने भक्ति के लिए जो है पांच मुख्य विधाएं बताई हैं कि ये पांच जो है साधन है, इसे करिए, जिसमें ब्रजवास या मथुरावास जिसे कहा गया ब्रॉडली स्पीकिंग, तो उसको उन्होंने आगे कर दिया कि मथुरावास। भाई अगर कोई एक करे या अनेक करे, सारे ही कर ले। कोई एक करे कि मथुरावास के भी मैं ब्रजवास ही करूँगा और मेरे से ज़्यादा कुछ संभव नहीं है, ठीक है ब्रजवास करो तो पूरी धाम निष्ठा, धामवासियों के प्रति निष्ठा और निरपराध भाव से रहो, तो भी आगे बढ़ जाओगे, है ना। तो दिव्य चिंतामणि धाम, ये दिव्य चिंतामणि धाम है। यहाँ हमारी सारी चिंतन जो है वो फ्रक्टिफाई होते हैं, फलित होते हैं। हमारा चिंतन क्या होना चाहिए? अब हमारे चिंतन को करेक्ट जो करता है, हमारे चिंतन को जो ठीक जगह पर लेकर के आता है, वो है भगवत कथा का श्रवण और नाम संकीर्तन। भगवान का जब हम नामों का संकीर्तन करते हैं या हरिनाम बोलते हैं, गाते हैं, जाप करते हैं, तो क्या होता है, हमारा जो चित्त है वो निर्मल हो जाता है, विशुद्ध सत्व से युक्त हो जाता है, है ना। कृष्ण इतर वासनाएं जाने लगती हैं, तो फिर चिंतन क्या उठेगा? चिंतन उठेगा, हा प्रिया प्रियतम आपके चरणों की सेवा कब पाऊंगी। जब ये चिंतन उठेगा तो दिव्य चिंतन मणि धाम है, चिंतामणि धाम, आपके चिंतन को वो फलित कर देंगे। ये धाम महाशय, ये धाम महाराज, है ना। नित्यानंद प्रभु ही तो धाम तत्व हैं। मैं थोड़ा नित्यानंद जी को लेके बायस्ड हो जाती हूँ क्योंकि वो संदनी शक्ति भी है, <laughs> बहुत सारी शक्तियाँ हैं उनमें। <laughs> तो नित्यानंद जी ही तो धाम तत्व है ना, बलराम जी हैं संदनी शक्ति, तो वो धाम तत्व हैं। हम्म, वो सेवा तत्व हैं, वो हर हर तरह की ठाकुर जी की हर सेवा वही करते हैं, किसी भी रूप में सेवा की कोई भी सामग्री नित्यानंद तत्व है। आसन जिस पर हम बैठे हैं और भगवान की सेवा कर रहे हैं वो भी नित्यानंद तत्व है, उसे भी पैर से आप हिला नहीं सकते, अपराध हो जाएगा। तो बहुत सीरियस चीज़ है ये। बहरहाल कहने का अर्थ ये है कि ये जो श्री वृंदावन धाम है ये दिव्य है। वृंदावन है नो स्थान सही धाम में ना कहीं नु बसती, हाय कि उस धाम में मुझे वसोवास करने का मौका नहीं मिला, मैं वहां नहीं रह पाया। हम्म तो गुरुदेव कहते हैं श्री वृंदावन धाम दिव्य या अपराकृत है, प्रपंच में अवस्थित होकर भी प्रपंचातीत चिन्मय है। जैसे जल में कमल, कमल की पंखुड़ियों पर जल स्पर्श नहीं कर सकता, आप जल कितना भी डाल दीजिए जल वहां टिकेगा ही नहीं। तो दिखेगा ये पूरा वृंदावन धाम, ब्रज चौरासी कोस, ये ब्रजमंडल, ये प्रपंच में ही दिखेगा। यहाँ पर इंटरनेट कैफ़े भी हैं, हाँ, यहाँ पर आइसक्रीम पार्लर्स भी हैं, यहाँ सब कुछ है, लेकिन तो भी ये दिव्य है। दिव्य चिंतामणि धाम, धाम का जो स्वरूप है वो कभी भी खंडित नहीं होता है, वो अपराकृत ही रहेगा और वो विभू तत्व हैं श्री कृष्ण की तरह।
समझ गए? वो परम चिन्मय है, सच्चिदानंदमय है, सर्वव्यापी हैं, विभु हैं, महान हैं। चाहे ये कृपा करके कोई भी रूप धारण कर लें, है कि नहीं? कोई भी रूप धारण कर लो, आपकी मर्जी। क्यों कर रहे हैं? ताकि सब लोग आ सकें वहाँ पर, रिलेट कर सकें, गाड़ियाँ आ सके, पार्किंग में लग सके, ठीक है ना? जा कर के आप चाहे वहाँ पर आपको जो भी करना है करिए, आप कम से कम धाम में तो हो। एक अवसर प्रदान कर रहे हैं हमारे प्यारे धाम। हम्म? तो प्रपंच में अवस्थित होकर भी मगर प्रपंचातीत हैं, ये आप हम साधकों को याद रखना पड़ेगा। चिन्मय है, यहाँ की कोई भी चीज़ प्राकृतिक नहीं है, वो अप्राकृतिक है, समझे? श्री कृष्ण की ही तरह उनकी संधनी शक्ति का वैभव है श्री वृंदावन धाम, सर्वव्यापी विभु और महान। श्री कृष्ण विग्रह की ही तरह श्री धाम पर व्योम के ऊपर और भूतल पर दोनों जगह एक साथ अवस्थान करते हैं। मैंने एक आचार्य को पढ़ा तो वो बोलते हैं कि अरे वही वो जो है वही ये हैं, दोनों में कोई भेद नहीं है। ऊपर जो वृंदावन है वही नीचे है। <clears throat> Expansion है, विस्तार है। संदनी शक्ति से प्रकटित हैं तो फिर जड़ कैसे होंगे ना भाई? जड़ तो कोई भी चीज़ है, ये जो पृथ्वी है वो तो भगवान की माया शक्ति से प्रकट है ना, भगवान की संदनी शक्ति से तो पृथ्वी प्रकट नहीं है, माया शक्ति से प्रकट है ना। और ये हमारी शरीर वगैरह सब माया शक्ति से प्रकट है, मगर हम जो हैं वो भगवान की तटस्था शक्ति है, ठीक है। तो कहने का अर्थ ये है कि ये जो धाम है ये चिंतामणि है और आश्रित जनों को प्रेम प्रदान करके उन्हें धन्य करते हैं। ये धाम का कार्य है कि जिन्होंने धाम का आश्रय ले लिया, वृंदावन धाम उन्हें प्रेम प्रदान करेंगे ही, अगर निष्कपट आश्रय है तो। धामवासियों के प्रति अपराध ना हो, बिल्कुल भी अपराध ना हो, बिल्कुल भी अपराध ना हो, बिल्कुल भी अपराध ना हो। ब्रजवासी कुछ भी कर रहा है, कैसा भी कर रहा है, याद रखना हमारे गुरुदेव सीधा सीधा बोलते हैं भाई चार हाथों वाले हैं, कुछ भी कर रहे हैं तो वो जो कर रहे हैं वो भगवान जाने, है ना। हमारे लिए प्रणम्य है सदा सर्वदा। ये नहीं कि कोई गरीब ब्रजवासी रिक्शा चला रहा है तो आप बैठ करके उनसे जोड़ तोड़ करना शुरू करो, लड़ाई वड़ाई कर दो, कुछ कर दो, तो फिर फिर कैसे राधा रानी निकाल देंगे कान पकड़ के यहाँ से, पता ही नहीं चलेगा। कभी नहीं मिलेंगे, ना धाम की कृपा मिलेगी ना प्रिया जी मिलेंगे। तो कहने का अर्थ ये कि प्रत्येक जो धामवासी हैं उनमें सच्चिदानंद बुद्धि होनी चाहिए कि ये सच्चिदानंद के बने हुए हैं। और जैसे कि धाम ने प्रपंच को ओढ़ा हुआ है पर प्रपंच हुए नहीं, जैसे भगवान नरवत लीला करते हैं पर नर हुए नहीं, ऐसे ही इन धामवासियों ने मानव धर्म को अंगीकार किया हुआ है पर ये मानव नहीं है। Simple one line conclusion.
ये मैं नहीं कह रही हूँ, फिर से हमारे प्यारे श्री प्रबोधानंद सरस्वती पाद कह रहे हैं अपने श्री वृंदावन महिमा अमृतम में कि अगर आप लोग यहाँ रहते हैं और यहाँ रहकर यहाँ के जो जानवर हैं उनके प्रति आप में द्वेष बुद्धि आ गई और उनको प्रणाम नहीं किया, द्वेष बुद्धि आ गई, अरे जानवर हटा इसे, हटा हटा हटा, अरे मारो उसको, उस कुत्ते को मारो, उसको बिल्ली को मारो, अरे वो तो यहाँ पैदा हुए हैं भाई दिव्य वृंदावन धाम में, और तुम कहाँ से आए हो अपना शरीर लेकर के? पंजाब का, असम का, और कहाँ कहाँ का शरीर हम लेकर के आ गए, बिहार का, दिल्ली का, यहाँ आकर के रह रहे हैं और थोड़े से पैसे लेकर के बड़े बड़े फ्लैट्स डाल लिए और यहाँ पर इन्वेस्टमेंट करके कमाई कर रहे हैं, किराया उठा रहे हैं, मज़े से खा रहे हैं और यहाँ के निवासियों पर अत्याचार कर रहे हैं। तो क्या होगी गति, है ना? तो इसलिए केयरफुल रहना है। इसलिए गुरुदेव कहते हैं कि ये धाम जो है क्या है, अहो मधुपरी अधो अहो मधुपुरी धन्या वैकुंठाच वैकुंठाच गरीयसी दिन में कम निवासेन हरो भक्ति प्रजायते। कि धन्य है मधुपुरी, ये ब्रजधाम वैकुंठ से भी पूजनीय है, जहाँ एक दिन वास करने से भी हरि भक्ति प्राप्त हो जाती है, निष्कपट वास करने से। वो राधे राधे बोलेगा ही, उसे सारे लोग राधे राधे बोलेंगे ही, वो वॉक करेगा तो भी राधे राधे बोलेगा ही। बड़े बड़े मैंने लोगों को देखा यहाँ पर, बड़े बड़े लोग जो कभी राधे राधे नहीं बोलते थे, चार दिन रहे, अब देखो उधर वॉक कर रहे होते हैं, हाँ जी राधे राधे जी, राधे राधे, बड़े मुस्कुरा के राधे राधे बोलते हैं। अब बाहर वही लोग चले जाएं दिल्ली तो उनकी जुबान बदल जाएगी, हाय हाय, है ना, ओ हाय हाय, क्या हाय हाय मचा रखी है, मनुष्य जीवन पाया कृष्ण भजन नहीं किया इसीलिए हाय हाय, है ना। तो तो इसीलिए कहा यहाँ एक दिन वास करने से भी हरि भक्ति होती है। आप नाम संकीर्तन करने लगते हो, प्रिया जी का नाम तो बड़े बड़े माने ब्रह्मा जी आदि के श्री मुख पर आसानी से नहीं आता है, उनकी कृपा से ही आता है। और यहाँ पर आते ही रजरानी की कृपा से, धामवासियों की कृपा से तुरंत मुंह पे राधे राधे नाम आ जाता है। छोटे छोटे बच्चे कॉन्वेंट वगैरह में जाने वाले, पब्लिक स्कूलों में जाने वाले, वो भी राधे राधे कर रहे होते हैं मज़े से, उन्हें कहीं से शर्म नहीं आ रही होती है कि नहीं। और वही स्कूल में चले जाएं तो माहौल देखिए, भयंकर माहौल है। तो इसीलिए ठाकुर महाशय निर्वेद के साथ कहते हैं, दुख दुखी होकर के कहते हैं कि हाय हाय ऐसे दिव्य चिंतामणि धाम में मैंने वास नहीं किया।
हम्म, अंत में कहते हैं कि विशेष विषय रति नहीं लो वैष्णवे मति, निरंतर खेद उठे मने, नरोत्तम दास कहे जीवार उचित नहीं श्री गुरु वैष्णव सेवा बिने। श्री ठाकुर महाशय विषय रति को भगवत पाद पद्मों में रति मति प्राप्त कर, करने में विशेष बाधक बत, बतला रहे हैं। विषयों में रति का अर्थ है जड़ीय रूप, रस, शब्द, स्पर्श, गंध आदि में अर्थवा अर्थ संपदा आदि में आसक्ति। वैष्णव में मति हो या भक्त संग हो तो विषय निष्ठ मति भगवत भक्ति निष्ठ हो सकती है। कारण सर्वमंगल के आधार स्वरूप भक्त संग के प्रभाव से मानव जीवन में आमूल परिवर्तन हो जाता है और सर्वदा भगवत चिंतन करने से हृदय में विषय चिंतन की छाया नहीं पड़ती। तो इसीलिए तो हमारे श्री ठाकुर महाशय ने एक बहुत आसान सा उपाय बता दिया कि भाई अच्छा, इतनी महिमा सुन ली भक्ति की, भगवान की, भजन की, धाम की, गौरहरी की, <laughs> लेकिन तो भी जो है मन इस तरफ नहीं भाग रहा है, क्योंकि बड़ा कठिन मन हो गया है ना, विषयों में बड़ा प्रवृत्त है, हुँ? विषयों में रहना चाहता है, विषय में निमग्न रहना चाहता है, मैं विषय रस कैसे छोड़ दूं? तो बोल रहे तरीका है एक ही, एक ही तरीका है, वैष्णव में मति होनी चाहिए। वैष्णव में मति, वैष्णवों की सेवा करना प्रारंभ कर दो। गुरु सेवा, वैष्णव सेवा के बगैर जीवों, जी, जीव का जो जीवन है वो बेकार है, क्योंकि उसी सेवा से सत्संग मिलेगा, उसी सेवा से हृदय द्रवित होगा, हृदय कल्मष विहीन होगा, द्वेष विहीन होगा उस सेवा से। हम्म तो वैष्णवों में मति हो और भक्तों का संग हो तो गुरुदेव कह रहे हैं फिर जड़ीय विषयों में मन नहीं लगेगा, फिर तो मन जाएगा भगवान के चरणों में। आँख, कान, नाक, जिह्वा, त्वचा, इसके जो विषय बन जाएंगे वो जड़ीय विषय नहीं बन जाएंगे, जड़ीय रूप रस आदि, वो बन जाएंगे भगवत रूप रस आदि, समझे? वो विषय बन जाएंगे। फिर क्या होगा? फिर उसका, उसके जीवन में आमूल परिवर्तन हो जाता है। आमूल माने मतलब जो विषय चिंतन था उसकी जड़ें भी समाप्त हो जाती हैं। अभी हम सोचें आज से दस साल पहले कैसे विषय चिंतन था, पंद्रह साल पहले कैसे विषयों में ही लगे रहते थे, दौड़ते थे, भागते थे, है ना? ये देख वो देख, यहाँ मूवी लगी है, वो टिकट कटा ले, वो ब्लैक में मिल रही है, सब करके आए हैं, है ना? अनफॉर्चुनेटली सब कुछ देखा है, बचपन से हमें नहीं मिला, हमारे कर्म ऐसे नहीं थे कि बचपन से हमें अच्छे संस्कार मिलते। लेकिन जब भगवान के भजन में आ गए तो अब क्या पता चलता है क्या फिल्म लगी है, तो किसकी ब्लैक बिक रही है तो किसका वाइट बिक रहा है, हैं कौन से मूवी हॉल्स हैं, पता चलता है। <laughs> माला से ही फुर्सत नहीं मिलती, सारा समय पर जितने हरि नाम बटोर लो, क्योंकि अब लगता है जीवन बड़ा कम है भाई, पचास तो पार कर गए, अब क्या होगा, अब तो अंतिम पारी का खेल चल रहा है, है ना, कब तक रहे कब तक ना रहे कुछ नहीं पता। तो तो क्या है कि वैष्णव में अगर मति हो, भक्त संग हो, gurukripa हो, गौर हरि की कृपा हो, तो क्या होता है <clears throat> सदा भगवत चिंतन करने से हृदय में विषयों के चिंतन की छाया भी नहीं पड़ती। बाबा ने बहुत बड़ी बात कह दी, विषयों के चिंतन की बात कौन कहे, छाया भी नहीं पड़ती। जोर दिए इस बात पे, भक्त संग इतना जरूरी है, है ना। साधु संग के प्रभाव से जिसके हृदय से विषय मलिनता दूर हो जाती है, वो साधु मुख से हरि कथा श्रवण कर उनका संग त्यागने में कभी समर्थ नहीं होता। सतसंगान मुक्त दुसंगो हातुम नोत सहते बुधा, यानी ईश्वर स्वरूप भक्त तार अधिष्ठान भक्तेर हृदय कृष्णेर सतत विश्राम। एक बार एक बार किसी को कथा श्रवण की आदत पड़ जाए किसी रसिक साधु के मुख से, तो फिर वो उस संग को त्याग नहीं सकता। अगर वो रसिक हो गया है, अगर उसका जो विषय निष्ठ मन है, जो कठिन मन है, वो तरल हो गया है और भगवत चिंतन में लगे रहने का आदि हो गया है, तो वो संग वो त्याग नहीं सकता। वो कहेगा नहीं नहीं नहीं, इस संग को त्यागने से अच्छा तो ये शरीर ही त्याग दूं, शरीर को रखने का फायदा क्या, फिर तो बोझ ही जैसा लगेगा, ऐसा अपने आप को लगने लगता है, है ना। ये मतलब जो सब हमारे प्यारे गुरुदेव के हरि कथा को सुनते थे, उनकी क्या हालत होती होगी आज। कार्तिक आता है लेकिन गुरुदेव नहीं है, उनकी वो प्यारी प्यारी कथाएं नहीं है, क्या लगता है, कैसा मन को बड़ा ही दुख पहुंचता है। इससे बड़ा दुख कोई हो ही नहीं सकता है एक भक्त के लिए और रसिक भक्त के लिए। और जो लोग चालीस पचास साल से बाबा को सुन रहे थे, उनकी क्या अवस्था होती होगी बताओ। कहाँ बाबा है ना, साक्षात सूर्य चमकते हुए, कहाँ उनकी ओजमयी वाणी, कहाँ उनका भावयुक्त गदगद अनुभवयुक्त स्वर, और कहाँ हम जैसे टिमटिमाते हुए जुगनू से भी बदतर कीड़े। हम क्या बोल पाएंगे बताओ। हम तो अपने गुरुदेव की वाणी का ही बस आस्वादन करके धन्य आति धन्य महसूस करते हैं कि हम उनका उनकी वाणी का आस्वादन कर रहे हैं। हम्म, उस पर भी अगर कोई मुझ जैसे व्यक्ति को क्रेडिट दे तो बड़ी हास्यास्पद लगती है बात मुझे कि अरे जिसको क्रेडिट देना चाहिए, जिसकी वाणी है, जिसकी कृपा है जो हम सब पर बिखर रही है, उनको वो नहीं दिख रहे। उनको देख लोगे तो सब कुछ मिल जाएगा, और उन्हीं को नहीं देखा तो फिर कुछ नहीं मिलेगा। तो इसीलिए कहा कि साधु संग के प्रभाव से जिसके हृदय से विषय मलिनता दूर हो जाती है, वो साधु मुख से हरि कथा श्रवण कर उनका संग त्यागने में कभी समर्थ नहीं होता, क्योंकि भक्त जो है वो भगवान का स्वरूप है और भगवान जो है वो सदा ही भक्त के हृदय में विश्राम करते हैं। भक्तों के हृदय में श्री कृष्ण सर्वदा आनंद से वास करते हैं और उनके प्रेम अनुभव पूर्ण हृदय की वाणी विषय वासना तप्त जीव के हृदय रूपी मरुस्थल में भक्ति सुधारस का सिंचन करती है। आ सही बात है, जो भक्ति में नहीं उसका हृदय कितना कितना तप्त है बेचारा, वो बेचारा है, है कि नहीं? बेचारा है कि नहीं बोलो? वो बेचारा है क्योंकि विषय वासनाओं से तप्त है उसका हृदय। जब देखो तब वासनाएं, गरम गरम वासनाएं उबलती रहती हैं इस हृदय में। ये हो जाए वो हो जाए, मेरा ये नहीं हो रहा वो नहीं हो रहा, आंखें हमेशा प्यासी रहती हैं, ढूंढती रहती हैं, कुछ ढूंढती रहती हैं <laughs> कुछ ढूंढती रहती हैं आंखें हमेशा। परंतु आंखों की ये खोज रुकेगी वहीं पर जहाँ प्रिया प्रियतम के श्री चरण की माधुरी में ये तल्लीन हो जाएंगी आंखें, तो वहाँ खोज समाप्त है, वहाँ दी एंड है खोज, है ना। फिर तो उसको ही पाने के लिए हाहाकार मचेगा, फिर वो अन्य वासनाएं नहीं उठेंगी मन में। तो इसीलिए हमारे गुरुदेव कह रहे हैं कि भक्तों के हृदय में, ऐसे भक्तों के हृदय में श्री कृष्ण सदा आनंद से वास करते हैं, आनंद से वास करते हैं, मजबूरी से वास नहीं करते हैं। आनंद उन्हें वही मिलता है, बाकियों के हृदय में तो तपन मिलती है। अंतर्यामी परमात्मा के रूप में हर एक के साथ हैं भगवान, तो भी देखते हैं ओहो ये कितना गर्म हृदय है भाई, यहाँ तो बड़ी ही वासनाओं की आग जल रही है धू धू करके, कभी शांति नहीं होती, बेचारे आनंद से नहीं रहते, तो वो आराम ही नहीं कर पाते। भक्त के हृदय में गोविंदेर विश्राम, गोविंद कहे वैष्णव मोर प्राण, है ना। भक्त के हृदय में विश्राम करते हैं वो आनंद से। भाई यहाँ वासना नहीं है, शीतलता, ठंडक, मुझे ठंडक बहुत पसंद है <laughs> ठंडे पड़े रहते हैं वहाँ, आनंद आता है उन्हें। तो क्यों ऐसा होता है? क्योंकि भक्त का जो हृदय की से जो उद्गार निकलते हैं वो उनका प्रेम पूर्ण अनुभव की वाणी होती है। एक तो ग्रंथ की वाणी का सहारा है, एक शास्त्रों की वाणी का सहारा है, और एक जो उनका ये सब सहारा मिलकर उनका अपना जो प्रेम का अनुभव है उसमें मिल करके ये जो वाणी है वो चमत्कृत कर देती है भक्त को, अन्य भक्त को जो सुन रहा है, है ना। तो फिर क्या होता है? फिर हृदय रूपी मरुस्थल में भक्ति सुधारस का सिंचन होता है। श्री ठाकुर महाशय कहते हैं कि ऐसे वैष्णवों में, वैष्णव माने ऐसे वैष्णव जो भक्ति के अनुभव से युक्त हो, प्रेम रस से अनुभव, प्रेम रस मय अनुभव से युक्त हो, जिनकी वाणी प्रेम रस से सनी हुई हो, प्रेम रस से गुथी हुई हो, है ना। तो ऐसे वैष्णवों का संग मुझे नहीं मिला, उनमें मेरी मति नहीं हुई।
उनको तो बहुत वैष्णव का संग मिला, रामचंद्र कविराज, हाँ, श्रीनिवास आचार्य जी, <laughs> बहुत सारे वैष्णव हैं, तो उनका संग मिला। लेकिन हमारे लिए कह रहे हैं कि हमारी मति नहीं रही। अगर हमारी मति रहती, एक शुद्ध इच्छा होती, दृढ़ इच्छा होती, तो ऐसा वैष्णव संग भी मिलता, लेकिन नहीं रही, इसीलिए मन में निरंतर खेद लगता है और जगता है। श्री गुरु वैष्णव की सेवा के बिना जीवित रहना उचित नहीं, ऐसा हमारे श्री नरोत्तम दास ठाकुर महाशय कहते हैं। तो बहुत ही सुंदर चर्चा रही ये, बहुत ही सुंदर वैष्णव के ऊपर, वैष्णव के ऊपर गान रहा और महाप्रभु की महिमा के ऊपर श्री सनातन रूप आदि समस्त भक्तगणों की महत्ता और कैसे श्री प्रबोधानंद सरस्वती पाद बार बार श्रीमन महाप्रभु का तत्व उजागर कर रहे हैं <laughs> बहुत ही प्यारे प्यारे तरीके से, और कहीं कहीं थोड़ा कठोर भी हो जाते हैं, दिगस्तु दिगस्तु। हम्म, तो बहुत सुंदर चर्चा ये रही और आगे भी वैष्णव महिमा पर ही अनेक पद हैं जिन पर हम चर्चा करेंगे, श्रीमन महाप्रभु ने चाहा तो। इसी के साथ आज की ये जो भागवती चर्चा है यहीं पर विश्राम लेती है। जय जय श्री राधे श्याम।